थी पहले नफरतें, जो थी पहले गालियां, आज वो है तारीफें, आज वही तालियां। मैंने की है मेहनत, जो देखा मैंने पा लिया।
अरे अरे मोदी जी, हाथ में झाड़ू पकड़ के अपने जूतों से क्यों कचरा साफ करने लगे हो यार? आपके जूते खराब हो जाएंगे। वैसे भी आपके जूतों का प्राइस उतना ही होगा जितना एक एवरेज इंडियन की एनुअल इनकम होती है।
देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है।
अगर बात सही है तो अच्छे से झाड़ू मारिए ना। ये वीडियो को शुरू करने से पहले ही मैं बता दूं कि अंधभक्त इस वीडियो से दूर रहें। अब वीडियो शुरू करते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
वैसे मैंने कभी सोचा नहीं था कि अंकित भाई की वीडियो को भी मैं कभी रोस्ट करूंगा, लेकिन अभी दो दिन पहले कुछ ऐसा हुआ कि मुझे वीडियो बनानी पड़ गई। हमारे देश के आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी अंकित भाई के ब्लॉग में फीचर हुए। मतलब हमारे देश का प्रधानमंत्री इतना ज़्यादा वेला है कि वो अंकित भाई के साथ ब्लॉग बनाता हुआ घूम रहा है। अब कुछ लोग ये भी कहेंगे कि वो तो स्वच्छता भारत अभियान के बारे में बताने के लिए उसके ब्लॉग में आए थे। बेटा उस बात पे भी आएंगे, लेकिन पहले हम ब्लॉग को स्टार्टिंग से देखते हैं।
राम राम सारायने, राम राम सारायने।
वाह मोदी जी वाह। मैंने ये क्लिप को ना 10 से 15 बार रिपीट मोड पे देख लिया है। मैंने सोचा कि यार हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, ऐसे कैसे कुछ गलत बोल सकते हैं, लेकिन नहीं, इन्होंने गलत बोला है। अरे मोदी जी, जब आपको हरियाणवी नहीं आती है तो क्यों फेक एक्सेंट बना के हरियाणवी बोल रहे हो? क्यों बोल रहे हो राम राम सारा ने? आपको इसका मतलब भी पता है सारे ने? अरे आप अकेले अंकित भाई से मिल रहे हो तो राम राम भाई बोल सकते हो, अगर नहीं बोलना था तो नमस्ते ही बोल देते, लेकिन नहीं, हमें तो हीरो बनना है। जब मैं अंकित भाई के ब्लॉग में जाऊंगा ना तो स्टार्टिंग में जाते ही बोल दूंगा राम राम भाई सारे आना है, ताकि अंकित भाई की ऑडियंस मुझसे इंप्रेस हो जाए। वो भी सोचें कि हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी भी अंकित भाई की तरह ही हैं। इस बार की वोट तो मोदी जी को ही जाएगी, अब की बार मोदी सरकार।
फिटनेस के लिए आप इतनी मेहनत करते हैं, उसमें ये स्वच्छता अभियान कैसे मदद करेगा?
वातावरण को स्वस्थ रखना तो हमारा कर्तव्य है।
हाँ,
वो स्वस्थ तभी हम स्वस्थ हैं।
तुम्हारे सोनीपत में गांवों में कैसा है लोगों का स्वच्छता का में विश्वास कैसा है?
अब थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं हाँ स्वच्छता की तरफ।
मूड मूड बना है।
हाँ।
अब जो लोग ये वीडियो देखने के बाद ये सोच रहे हैं कि मोदी जी अंकित भाई के ब्लॉग में स्वच्छ भारत अभियान के बारे में बताने के लिए आए हैं, तो भाई मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि अंकित भाई ही क्यों? मतलब मोदी जी खुद इतनी बड़ी हस्ती हैं, इनके सोशल मीडिया पे इतने ज़्यादा फॉलोअर्स खुद के हैं, ये अगर कोई पोस्ट डाल देते स्वच्छ भारत अभियान के बारे में तो लोग तो सुनते ही ना। मतलब हमारे देश के प्रधानमंत्री जी अगर कुछ बोलेंगे तो पब्लिक तो सुनेगी। और चलो मानो कि अगर कोई वीडियो बना के एग्जाम्पल सेट करनी थी तो मोदी जी जो हमारे यहाँ के सफाई कर्मचारी हैं उनके साथ सफाई करते हुए दिखा देते, लेकिन अंकित भाई ही क्यों? क्योंकि मोदी जी को दिखे अंकित भाई के बढ़ते हुए फॉलोअर्स। अरे मोदी जी, आपको हमारे देश में बढ़ता हुआ क्राइम रेट नहीं दिखा, हमारे देश के बढ़ते हुए रेप केसेस नहीं दिखे, आपको हमारे देश की बढ़ती हुई आबादी नहीं दिखी, स्वच्छ भारत अभियान।
अरे हमारे देश में गैंगस्टर जेल में बैठे हुए लोगों को धमकी दे रहे हैं, शरेआम मर्डर कर रहे हैं, लेकिन इनको कचरा साफ करने की पड़ी है। क्यों? क्योंकि अगले साल 2024 में आ रहे हैं इलेक्शन। मोदी जी को लगा कि अंकित भाई को बुलाएंगे, उसके ब्लॉग में झाड़ू मारते हुए दिखाएंगे तो लोग ना इन्फ्लुएंस हो जाएंगे। क्या कहते हैं उसे? हाँ, सॉफ्ट इन्फ्लुएंसिंग, जैसे Elvish yadav कहता है। वो Elvish yadav से याद आया मुझे, अरे मोदी जी हरियाणा की तरफ से तो आपकी सरकार वैसे भी पक्की है, क्योंकि वहाँ पे तो सिस्टम है ना। Elvish yadav ने बिग बॉस से बाहर निकलते ही कर दिया ग्रैंड मीटअप के नाम पे सीएम रैली। भाई रैली ही थी वो, लोगों को लग रहा मीटअप है। अरे नहीं यार, हम भी गए हैं मंत्रियों की रैली पे, मंत्री कह देते हैं फोन करके अरे यार भीड़ इकट्ठी कर लेना। ऐसी सीएम साहब ने Elvish yadav को कह दिया कि भीड़ इकट्ठी कर लेना, उसने डाल दिया इंस्टाग्राम पे कि मीटअप है। अब लोगों को लग रहा है वहाँ पे मीटअप हो रहा है, भाई Elvish yadav मिलेगा वहाँ पे, सीएम साहब ने उसको बुलाया सम्मानित करने के लिए। किस चीज़ के लिए? कि वो बिग बॉस जीत कर आया। अरे सीएम साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आपके हरियाणा के रेसलर जब प्रोटेस्ट पे बैठे थे तब आप उनके पास गए दायरे के लिए? नहीं गए। जब आपके हरियाणा के लोग इतने मेडल जीत के लाते हैं देश के लिए, तब आप उनको पर्सनली बुला के सम्मानित करते हैं? नहीं करते। लेकिन Elvish yadav को क्यों किया? क्योंकि मंत्री जी को दिख रही थी Elvish yadav के पीछे की भीड़। इन्होंने सोचा कि Elvish yadav के साथ गठबंधन कर लेते हैं, क्योंकि Elvish yadav को वोट्स पड़े मिलियंस में बिग बॉस में, तो शायद उसमें से 2-4 लाख वोट तो हम भी पड़ी जाएं। लेकिन सीएम साहब को शायद ये नहीं पता था कि बिग बॉस में वोट डालने के लिए ना 18 साल की उम्र होनी ज़रूरी नहीं होती। और Elvish yadav के ऑडियंस तो सब, चलो खैर छोड़ो, मैं सिर्फ यही कह रहा हूँ कि जो ये पॉलिटिशियंस होते हैं वो ऐसे लोगों के यूज़ करते हैं। ऐसे ही अभी Elvish yadav ने भी तो अंकित भाई का यूज़ किया है। Elvish yadav का अंकित भाई के साथ गाना आ रहा है
अब घोड़ों की रेस में गधे भी दौड़ेंगे। आई।
और इन दोनों का गाना आ रहा है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। दिक्कत की बात तो ये है कि इस गाने का सिंगर Elvish yadav है।
छोरे हरियाणे वाले गाड़ देंगे लठ, हिले गाड़ी घनी छोरी बैठी गैल मारे गच, कित बाजेगा रे बीगे किले कुल्ले साले यत, छह फिट भीतर गाड़ देंगे पावेगा ना बच। छोरे।
राव साहब क्रॉस मत गाओ साहब, राइट व्यूज़ मांग रहा, छोरा मांग रहा, एजुकेशन मांग रहा है, बीजेपी का टिकट मांग रहा है। एलविश भाई, मैं ना तुम्हें सिर्फ एक ही बात पूछना चाहूँगा, जब तुमने ये वाली वीडियो डाली थी तब तुमने उसमें जो एक्टिंग करी थी उससे बेइज्जती करवा के तुम्हारा मन नहीं भरा क्या, जो आप सिंगिंग करके और बेइज्जती करवाना चाह रहे हो?
अरे एलविश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या? ए, एलविश भाई।
अरे हाँ भाई, नहीं बोल सकता कोई तुम्हारे एलविश भाई के सामने, सामने छोड़ो, यहाँ तक कि कोई अपनी वीडियो में भी उसके बारे में नहीं बोल सकता। वो कहता है ना कि उसकी कोई नेगेटिव पीआर करवा रहा है, अरे खुद उसने एक टीम बिठा रखी है अंधभक्तों की, अगर कोई उसके बारे में वीडियो बना देना तो आ जाते हैं भर भर के गालियाँ देने। इसलिए मैं तो उसके बारे में ज़्यादा कुछ बोलता ही नहीं हूँ। अरे मैं उनसे डरता नहीं हूँ। एक्चुअली बात ये है ना कि वो साले आठवीं फेल, 13-14 साल के कीड़े मकोड़े जिनके फेक अकाउंट बन रखे हैं, अकाउंट पे फोटो तक नहीं लग रखी उनकी, अब उनको मैं क्या ही बोलूँ, वो बच्चे हैं, उनको जी लेने दो उनकी ज़िंदगी, हम अपनी वीडियो पे फोकस करते हैं।
लेकिन मैं डिसिप्लिन फॉलो करता हूँ। दो चीज़ों में मेरा अभी डिसिप्लिन नहीं आ रहा है। एक, खाने का टाइमिंग, और दूसरा सोने के लिए थोड़ा मुझे समय देना चाहिए, वो मैं दे नहीं पा रहा हूँ।
हाँ हाँ, मोदी जी बिजी बहुत होते हैं ना ब्लॉग बनाने में, झाड़ू मार के लोगों को सॉफ्ट इन्फ्लुएंस करने में। नहीं वैसे मजाक की बात नहीं है यार, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हैं, इनको और भी बहुत काम होते हैं। जैसे कि अभी इलेक्शंस आ रहे हैं तो मोदी जी नई नई तक, तक, तक क्या कहते हैं उसको, तक तकनीकें सोचने में बिजी हैं कि वोट्स कैसे मांगे जाएं, अगली बार की इलेक्शन जीतनी कैसे है। अरे मोदी जी आप फालतू में टेंशन ले रहे हो यार, अगली बार की इलेक्शंस भी आप ही जीतोगे, आप ही की सरकार आएगी, क्योंकि आपके टक्कर में है ही नहीं कोई ऐसा इंसान जो आपसे जीत सके।
आपने ये जो सोशल मीडिया का कैसे पॉजिटिव उपयोग होता है, ये परफेक्ट एग्जाम्पल आपने दिया है।
जी सर। जी सर।
और मैंने देखा है कि आपके कारण काफ़ी नौजवान भी जो हैं और जो बड़ी-बड़ी जिम में जाने वाले लोग थे, वे भी अब तो आप वाली चीज़ों को फॉलो करते हैं।
जी सर।
स्क्रिप्ट तो बढ़िया लिखी गई है वैसे, मतलब जब डायलॉग बोल रहे हैं तो लग रहा है एकदम नेचुरल सा। बस एक बार थोड़ा मोदी जी को झाड़ू मारना भी सिखा देते तो, उनको शायद आता नहीं है ना, उन्होंने कभी ज़िंदगी में मारा नहीं होगा, बेचारे अपने पैर के साथ ही कचरा साफ करने लगे हुए हैं। चलो एटलीस्ट मोदी जी कचरा तो साफ कर रहे हैं, नहीं तो हमारे देश में कुछ लोग ऐसे भी हैं कि साफ सड़कों को ही साफ कर रहे हैं, वो भी हवा में झाड़ू मार के। वैसे मोदी जी जहाँ पे आप ये सफाई कर रहे हैं, ये कोई वैसे पब्लिक पार्क तो होगी नहीं, क्योंकि because of security reasons आप किसी पब्लिक पार्क में जाके तो सफाई नहीं करोगे। लेकिन अगर पब्लिक पार्क है तो इसमें इतना कचरा कहाँ से आया? इसको देखकर तो ऐसा लगता है जैसे महीनों से इसकी सफाई नहीं हुई, और सफाई का काम तो म्यूनसिपाल्टी का है और सरकार तो आपकी है। चलो मान लेते हैं कि ये पब्लिक पार्क भी नहीं है, तो ये आपकी कोई पर्सनल पार्क होगी, आपके घर का गार्डन होगा, तो इसमें इतना कचरा मतलब स्पेशली आपने ला कर रखा है कि अंकित भाई आएंगे, उनके साथ मोदी जी झाड़ू लगाएंगे, लोगों को सॉफ्ट इन्फ्लुएंस करेंगे। फिर मोदी जी उसकी तारीफ़ कर रहे हैं कि भाई तुम्हारा सोशल मीडिया बहुत अच्छा है, तुम बहुत मेहनत कर रहे हो। मैं मोदी जी आपसे ये कहना चाहूँगा, सोशल मीडिया पे तो और भी बहुत लोग हैं, बहुत इन्फ्लुएंसर हैं, मेहनत तो इस देश में और भी बहुत कर रहे हैं, जैसे कि आप झाड़ू मार रहे हैं, सफाई कर्मचारी बहुत मेहनत कर रहे हैं, हमारे देश का किसान कितनी मेहनत कर रहा है, कभी आप उनके साथ तो वीडियो बनाते नहीं हो, तो फिर अंकित भाई के साथ क्यों? अरे नहीं नहीं, मैं अंकित भाई को गलत नहीं बोल रहा, मैं तो कहता हूँ अंकित भाई के साथ बहुत बढ़िया हो रहा है, उनको उनकी मेहनत का फल मिल रहा है, प्राइम मिनिस्टर से मिलने का उनको मौका मिला, लेकिन ये प्राइम मिनिस्टर अंकित भाई का फ़ायदा उठा रहा है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। अंकित भाई तो बहुत बढ़िया आदमी है यार, मैं तो कहता हूँ इन्फ्लुएंसर होना ही ऐसा चाहिए। असली हिंदू ये है जो अपने धर्म की रिस्पेक्ट करता है, जो अपने देसी पुणे में रहता है, कोई फेक एक्सेंट नहीं, कुछ नहीं, अपनी मातृभाषा बोल रहा है, वेजिटेरियन खा रहा है, सिंपल खाना है, सिंपल पहनना है, नहीं तो कुछ लोग ऐसे भी अपनी प्रोफाइल में हिंदू लिख देते हैं, गाड़ी में बड़ा बड़ा लिखवा देते हैं हिंदू, और जाके क्लबों में दारू पी के नाच रहे होते हैं, नॉन वेज खाते हैं, लड़कियों को गालियाँ देते हैं, इधर उधर कुछ भी गलत बोलते रहते हैं। समझ रहे हो ना तुम मैं किसकी बात कर रहा हूँ? मैं उसका नाम नहीं लूंगा अब, नहीं तो वो आके कहेगा कि ये मेरी नेगेटिव पीआर कर रहा है।
आपका ये जो 75 डे चैलेंज है उसमें क्या करते हैं आप?
वाह, वैसे मोदी जी की पीआर टीम ने रिसर्च तो अच्छे से करी है, बस मोदी जी को झाड़ू कैसे मारना ये सिखाना रह गया, लेकिन पूरा सिखाया गया कि अंकित भाई आएंगे तो उनसे क्या क्या सवाल करना है, क्या क्या पूछना है, कि 75 हार्ड चैलेंज के बारे में तो बात करनी ही है, ताकि अंकित भाई की ऑडियंस है जो वो मोदी जी से रिलेट कर पाए, मोदी जी उनको सॉफ्ट इन्फ्लुएंस कर पाए। अब कुछ लोग आके मुझे ये बोलेंगे, जो अनपढ़ जाहिल गवार, जिनको हम शॉर्ट में अंधभक्त भी कह सकते हैं, वो कहेंगे कि तेरे को पाकिस्तान से फंडिंग आ रही है, तेरे को किसी दूसरी पार्टी ने फंडिंग करी है, तू देशद्रोही है, तू टेररिस्ट है, तूने हमारे प्राइम मिनिस्टर को गलत कैसे बोला। भाई मैंने तुम्हारे प्राइम मिनिस्टर ना, तुम्हारा कहाँ भाई, मतलब हम सबका प्राइम मिनिस्टर, इनको मैंने गलत क्या बोला ना, मैंने इनका कहीं नाम खराब किया, मोदी जी का मोदी जी तो नहीं बोला ना, मैंने इनको कहीं गाली नहीं दी, मैंने इनको आप आप करके रिस्पेक्ट दी है। फिर तुम कैसे कह सकते हो? मैं यार, मेरी कोई पर, मोदी जी से पर्सनल दुश्मनी नहीं है कि मैं उनको गलत बोल रहा हूँ, मैं नहीं चाहता ये वो, मेरे को सिर्फ इनका तरीका अच्छा नहीं लगा। मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ लोगों को कि ये तरीका इनका ये है, यही करना चाह रहे हैं इससे। मेरा सिर्फ ये पॉइंट ऑफ व्यू है, मुझे कहीं किसी और पार्टी से फंडिंग नहीं आ रही, मुझे कहीं आप वालों ने या राहुल गांधी जी ने मुझे कोई पैसे नहीं भेजे कि ये वीडियो बना दे मोदी जी के खिलाफ। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, जो समझदार बंदे होंगे ना वो समझ जाएंगे ये वीडियो देखकर। और वैसे मुझे पता है कि इस वीडियो के नीचे कैसे कैसे कॉमेंट्स आने वाले हैं, लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो के कॉमेंट्स ऑफ नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि इस देश में कितने पढ़े लिखे लोग हैं और कितने अंधभक्त हैं।